आठ चै उपनिवेशवाद और शहर एक शाही राजधानी की कहानी उपनिवेशिक शासन में शहरों का क्या हुआ आप देख चुके हैं कि बिडिश सत्ता की स्थापना के बाद काउं का जीवन किस तरह बदल गया था इसी समय शहरों में क्या हो रहा था इसका जवाब इस बा करने वाले कस्मों से बिलकुल अलग मिलेगा पश्चमी विश्व के ज्यादातर भागों में आधुनिक शहर ओद्योगी की करण के साथ सामने आए थे ब्रिटेन में लीड्स और मैंचेस्टर जैसे ओद्योग एक शहर 19 और 20 शताबदी में तेजी से फैले क्योंकि बहुत स पर चित्र है चित्र एक इसमें है मचली पट्टनम का एक द्रिश्च 1672 मचली पट्टनम सतरमी शताबदी में एक महत्पून बंदरगा के रूप में विकसित हुआ अठार्मी सदी के आकर में जब व्यापार, बंबई, मदरास और कलकत्ता के नए ब्रिटिश बंदरगाहों पर केंद्रित होने लगा तो उसका महत्व गरता गया प्रिश्ट संख्या 65 अठारमी सदी के आखिर में कलकत्ता, बंबई और मदरास का महत्व प्रेजिडेंसी शेहरों के रूप में टेजी से बढ़ रहा था ये शेहर बहारत में ब्रिटिश सत्ता के केंदर बन गए थे उसी समय बहुत सारे दूसरे शेहर कमजोर पढ़ते जा रहे थे खास चीजों के उत्पादन वाले बहुत सारे शेहर इसलिए पिशड़ने लगे क्योंकि वहाँ जो चीजें बनती थी उनकी मांग घट गई थी जब व्यापार नए इलाकों में केंदरित होने लगा तो पुराने व्यापारिक केंदर और बंदरगाह पहली वाली स्थिती में नहीं रहे इसी प्रकार जब अंग्रेजों ने स्थानिय राजाओं को हरा दिया और शासन के नए केंदर पैदा हुए तो क्षेत्रिय सत्ता के पुराने केंदर भी ढह गए इस प्रक्रिया को अक्सर शेहरी करण कहा जाता है मचली पतनम, सूरत और श्री रंग पतनम जैसे शेहरों का उननिस्मी सदी में काफी ज्यादा शेहरी करण हुआ बीस्मी शताबदी की शुरुआत में केवल ग्यारा प्रतिशत लोग शेहरों में रहते थे प्रेजिडेंसी शासन की सोविधा के लिहाज से आपनी वेशिक भारत को तीन प्रेजिडेंसी अर्थात बंबई, मदरास और बंगाल में बाढ़ दिया गया था ये तीनों प्रेजिडेंसी, सूरत, मदरास और कलकत्ता में स्थित इस्ट इंडिया कंपनी की फैक्टरियों, अर्थात, व्यापारिक चौकियों को ध्यान में रखकर बनाई गई थी शेहरी करण ऐसी प्रक्रिया जिसमें अधिक से अधिक लोग शेहरों और कस्बों में जाकर रहने लगते हैं इस प्रिष्ट पर है चेत्र दो इसमें है अठारमी सदी में बंबई का बंदरगाह जब इस्ट इंडिया कंपनी पश्चमी भारत में बंबई को मुख्य बंदरगाह के रूप में इस्तिमाल करने लगी तो बंबई शेहर फैलने लगा एतिहासिक शाही शेहर दिल्ली उनिसमी सदी में एक धूल भरा छोटा सा कस्बा बनकर रह गया था परंतु 1912 में ब्रिटिश भारत की राजधानी बनने के बाद इसमें दोबारा जाना गई आईए दिल्ली की कहानी को सुन कर समझें कि आपनी विशिक शासन के दौरान यहां क्या चल रहा था नई दिल्ली से पहले और कितनी दिल्लियां थी आप दिल्ली को आधुनिक भारत की राजधानी के रूप में देखते हैं क्या आपको मालूम है कि ये शहर एक हजार साल से भी ज्यादा समय तक राजधानी रह चुका है इस दोड़ान इसमें छोटे मोटे अंतराल भी आते रहे हैं यमुना नदी के बाएं किनारे पर लगभग साथ वर्ग मील के चोटे से क्षेतर फल में कम से कम 14 राजधानियां अलग-अलग समय पर बसाई गई आधुनिक नगर राज्य दिल्ली में गुमने पर इन सारी राजधानियों के अवशेश देखे जा सकते हैं इन में बारमी से 17 शताबदी के बीच बसाई गए राजधानी शहर सबसे मातपून थे प्रिष्ट संख्या 66 इस प्रिष्ट पर है चित्र 3 ये है 19 सदी के मध्ध में श्याह जहानाबाद की एक तस्वीर दा इलिस्ट्रेटिड लंडन न्यूज 16 जन्वरी 1858 चित्र में बाईयोर आप लाल किले देख सकते हैं शहर को घेरने वाली दिवारों को ध्यान से देखें बीचों बीच चांदनी चौक का मुख्य रास्ता दिखाई दे रहा है देखिए कि यमना नदी लाल किले से सट कर बह रही है अब इसका रास्ता कुछ बदल गया है जहां नाव किनारे की तरफ बढ़ रही है उसे अब दरिया गंच कहा जाता है दरिया का मतलब नदी और गंच का मतलब बाजार इन सारी राजधानियों में सबसे शानदार राजधानी शाह जहान ने बसाई थी शाह जहानाबाद की स्थापना 1649 में शुरू हुई इसके भीतर एक किला महल और बगल में सटा शहर था लाल पत्थर से बने लाल कले में महल परिसर बनाया गया था इसके पश्चिम की ओर 14 दर्वाजों वाला पुराना शहर था चांदनी चौक और फैस बाजार की मुखे सड़कें इतनी चौडी थी कि वहां से शाही यात्राएं आसानी से निकल सकती थी चांदनी चौक के बीचों बीच नहर थी घने महलों और दर्जनों बाजारों से घिरी जामा मस्जिद भारत की सबसे विशाल और भव्य मस्जिदों में से एक थी उस समय पूरे शहर में इस मस्जिद से उंचा कोई स्थान नहीं था शाजां के समय दिल्ली सूफी संस्कृती का भी एक अहम केंदर हुआ करती थी यहां कई दर्गाह, खानका और ईदगा थी बड़े-बड़े चौराहों, टेड़ी मेडी गलियों, खामोश कुल दे सेक और जलधाराओं पर दिल्ली वालों को नास था शायद इसलिए मीरतकी मीर ने कहा था दिल्ली की सडकें महद सडकें नहीं हैं, वो तो किसी चितरकार की एल्बम के पन्ने है खानका, यात्रियों के लिए विश्राम घर और ऐसा स्थान जहां लोग आध्ध्यात्मिक मामलों पर चर्चा करते हैं संतों का आशीरवाद लेते हैं या नृत्य संगीत कारिक्रमों का आनंद लेते हैं इदगा, मुसल्मानों का खुला प्रार्थना स्थाल, जहां सार्वजनिक प्रार्थना और त्यहोर होते हैं कुल दे सेख, ऐसा रास्ता जो एक जगा जाकर बंद हो जाता है दरगाह, सूफी संथ का मकबरा, प्रिष्ट संख्या सड़सट लेकिन ये भी आदर्ज शहर नहीं था इसके एशो और आम भी सिर्फ कुछ लोगों के हिस्से में आते थे अमीर और गरीब के बीच फासला बहुत गहरा था हवेलियों के बीच गरीबों के असंख के कच्चे मकान होते थे शायरी और नृत्य संगीत की रंग बिरंगी दुनिया आम तोर पर सिर्फ मर्दों के मनोरंजन का साधन थी त्याओहारों और जलसे जलूसों में जब तब टकराव भी फूट पड़ते थे सो अलग इस प्रिष्ट पर चित्र है चित्र चार ये 1795 में टॉमस डैनियल द्वारा बनाया गया चित्र है इसमें है दिल्ली स्थित जामा मस्जित का पूरवी दर्वासा मेनारों और पूरे गंबदों वाली ये भारत की पहली मस्जित है इसी प्रिष्ट पर है चित्र पांच ये है दिल्ली में निजामुदिन ओलिया की दरगाः सुरोत एक दिल्ली जो एक शहर था आलम में इंतखाब 1749 तक दिल्ली नादिर शाह के हाथों तबाही और लूट खसोट का सामना कर चुकी थी शहर के पतन पर दुख भरे लहजे में अठार्मी सदी के उर्दू शायर मीर तकी मीर कहते हैं दिल्ली जो एक शहर था आलम इंतखाब हम रहने वाले हैं उसी उजड़े दयार के मैं उसी उजड़ी हुई दिल्ली का रहने वाला हूँ जो एक जमाने में दुनिया का सबसे भव्य शहर थी नई दिल्ली का निर्मान 1803 में अंग्रेजों ने मराठों को हरा कर दिल्ली पर नियंत्रन हासिल कर लिया था क्योंकि ब्रिटिश भारत की राजधानी कलकत्ता थी इसलिए मुगल बादशा को लाल किले के महल में रहने की छूट मिली हुई थी आज हमारे सामने जो आधनीक शहर दिखाई देता है ये 1911 में तब बनना शुरू हुआ जब दिल्ली ब्रिटिश भारत की राजधानी बन गई प्रिश्ट संख्या अर्सट एक अतीत का ध्वन्स 1857 से पहले दिल्ली के हालात दूसरे आपनिवेशिक शहरों से काफी अलग थे मदरास, बंबई या कलकत्ता में भारतीयों और अंग्रेजों की बस्तियां अलग-अलग होती थी भारतीय लोग काले इलाकों में और अंग्रेज लोग सुसजित गोरे इलाकों में रहते थे दिल्ली में ऐसा नहीं था खासत और से 19. सधी के पूर वार्ध में दिल्ली के अंग्रेज भी पुराना शहर के भीतर अमीर हिंदु स्तानियों के साथ ही रहा करते थे वो भी उर्दू-फार्सी सस्कृती व शायरी का मज़ा लेते थे और स्थानियत योहारों में हिस्सेदारी करते थे 1824 में दिल्ली कॉलेज की स्थापना हुई जिसकी शुरुवात अठार्मी सदी में मदर्से के रूप में हुई थी इस संस्था ने विज्ञान और मानव शास्तर के क्षेत्र में एक नए युक का सूत्रपात कर दिया यहां मुख्य रूप से उर्दू भाषा में काम होता था बहुत सारे लोग 1830 से 1857 की अवधी को दिल्ली पुनर जागरन काल बताते हैं गुल फरुशान, फूलों का त्योहार, पुनर जागरन, इसका शाब्दिक अर्थ होता है कला और ज्यान का पुनर जन्म यह शब्द ऐसे दौर के लिए इस्तिमाल होता है जब बहुत बड़े पैमाने पर रचनात्मक गतिविद्यां होती है 1857 के बाद, ये सब कुछ बदल गया उस साल हुए विद्रोह के दौरान, विद्रोहियों ने बहादुशा जफर को विद्रोह का नित्रित्व संभालने के लिए मजबूर कर दिया चार महीने तक दिल्ली, विद्रोहियों के नियंतरन में रही जब अंग्रेजों ने शेहर पर दोबारा नियंतरन हासिल किया तो वो बदले और लूट पाट की मुहिम पर निकल पड़े प्रसिद्ध शायर गालिब, उदास मन से इन घटनाओं को देख रहे थे 1857 में दिल्ली की तबाही को उन्होंने इन शब्दों में व्यक्त किया जब खुसाय शेर, यानि अंग्रेज, शेहर में दाखिल हुए तो उन्होंने बेसाहरों को मारा, घर जला डाले नजाने कितने औरत मर्द, आम और खास, तीन दर्वाजों से दिल्ली से भाग खड़े हुए और उन्होंने छोटे-छोटे समुदायों तता शेहर के बाहर मकबरों में पनाह ली अगली बगावतों को रोकने के लिए अंग्रेजों ने बहादुर्शा जफर को देश से निकाल दिया अंग्रेजों ने उन्हें बर्मा, जिसे अब मैयानमार कहते हैं, वहां भेज दिया उनका दर्बार बंद कर दिया, कई महल गिरा दिये, भागों को बंद कर दिया और उनकी जगा अपने सैनिकों के लिए बैरकें बना दी इस प्रिष्ट पर है चितर चै, इसमें बिटिश टुकडियां दिल्ली की शड़कों पर विद्रोहियों का गतले आम करके बदला ले रही है स्रोत दो, कभी इस नाम का भी एक शहर हुआ है, दिल्ली में आ रहे बदलावों पर खालिब गहरे तोर पर दुखी थे, उन्होंने दिल्ली के अतीत पर लिखा था क्या लिखूं, दिल्ली की जिन्दगी तो किले, चांदनी चौक, यमुना के पुल पर जमने वाले चौकडियों और सालाना गुल फरोशा से धड़कती है जब ये सारी चीजें ही यहां नहीं है, तो दिल्ली जिन्दा कैसे रह सकती है हाँ, हिंदुस्तान में कभी इस नाम कभी शेहर हुआ तो सरूर है प्रिश्ट संख्या उनहत्तर, अंग्रेज दिल्ली के मुगल अतीत को पूरी तरह भूला देना चाहते थे किले के इर्दगिर्द का सारा इलाखा साफ कर दिया गया वहां के बाग, मैदान और मस्जिदें नस्ट कर दिये गए उन्होंने मंदिरों को नहीं तोड़ा, अंग्रेज आसपास के इलाके को सुरक्षित करना चाहते थे खास तोर से मस्जिदों को या तो नस्ट कर दिया गया या उन्हें अन्य कामों के लिए इस्तिमाल किया जाने लगा मिसाल के तोर पर जीनतल मस्जिद को एक बेकरी में तबदील कर दिया गया जामा मस्जिद में पांच साल तक किसी को नमाज की इजासत नहीं मिली शेहर का एक तिहाई हिस्सा दहा दिया गया नहरों को पाट कर समतल कर दिया गया इस प्रिश्ट पर है चितर साथ ये है जामा मस्जिद से फैलिस बियेतो द्वारा लिया गया फोटो 1858-69 मस्जिद के चारों तरफ बनी इमारतों को देखें 1857 की बागावत के बाद उन्हें साफ कर दिया गया था रेलवे की स्थापना करने और शहर को चार दिवारी के बाहर फैलाने के लिए 1870 के दशक में शहा जहानाबाद की पश्चिमी दिवारों को तोड़ दिया गया अब अंग्रेश उत्तर की तरफ विकसित हुए विशाल सिविल लाइन्स इलाखे में रहने लगे अब वो पुराने शहर में भारतियों के साथ नहीं रहते थे दिल्ली कॉलेज को एक स्कूल बना दिया गया और 1877 में उसे बंद कर दिया गया इसी प्रिष्ट पर है चित्र आठ ये है आसपास की इमारतों को गिरा देने के बाद जामा मस्जिद का द्रिश्य गतिवी थी चित्र साथ और आठ की तुलना करें इन चित्रों में जो फर्क दिखाई देता है उससे यहां रहने वाले लोगों पर क्या असर पड़े होंगे प्रिष्ट संख्या सत्तर एक नई राजधानी की योजना अंग्रेजों को दिल्ली के सांकेतिक महत्व का अच्छी तरह पता था लिहाज़ा 1857 की बगावत के बाद उन्होंने यहां बहुत सारे शानदार आयोजन किये 1877 में वायस रॉयल लिटन ने रानी विक्टोरिया को भारत की मलिका खोशित करने के लिए एक दरबार का आयोजन किया वैसे तो ब्रिटिश भारत की राजधानी अभी भी कलकत्ता ही थी लेकिन इस विशाल दरबार का आयोजन दिल्ली में किया गया इसकी क्या वज़ा रही होगी विद्रो के दोरान अंग्रेजों ने ये समझ लिया था कि लोगों की नजर में मुगल बाजशा का महत्व अभी भी बना हुआ है और वो उसे ही अपना मुखिया मानते हैं लिहाजा ब्रिटिस सत्ता का मुगल बाजशाहों और 1857 के बागियों के मुख्य केंदर में पूरी तड़क-भड़क के साथ प्रदर्शन किया गया 1911 में जब जॉर्ज पंचम को इंग्लेंड का राज़ा बनाया गया तो इस मौके पर दिल्ली में एक और दर्बार का आयोजन हुआ कलकत्ता की बजाए दिल्ली को भारत की राजधानी बनाने के फैसले का भी इसी दर्बार में एलान किया गया इस प्रिष्ट पर है चित्र नौ इसमें है जॉर्ज पंचम का राज्य अभीशेक यानि कॉर्णेशन दर्बार 12 दिसंबर 1911 इस दर्बार में एक लाग से ज्यादा भारतीय राजा महराजा अंग्रेज अफसर और सिपाही जमा हुए थे ततकालीन शहर के दक्षिन में राइसिना पहाडी पर दस वर्ग मील के इलाके में नई दिल्ली का निर्मान किया गया एडवर्ड लोटियन्स और हरबर्ट बेकर नाम के दो वास्तुकारों को नई दिल्ली और उसकी इमारतों का डिजाइन तयार करने का जिमा सौपा गया नई दिल्ली स्थित सरकारी परिसर में दो मील का चोड़ा रास्ता वायसरॉय के महल जो की अब राश्चपती भवन है वहां तक जाने वाला किंग्सवे जो की अब राजपत के नाम से जाना जाता है और उसके दोनों तरफ सचीवाले की इमारतें बनाई गई इन सरकारी इमारतों की बनावट में भारत के शाही इतिहास के अलग-अलग दोर की जलग दिखाई देती है फिर भी इसका रूप मोटे तोर पर क्लासिक यूनान पांचवी शताबदी इसापूर्व का दिखाई देता है उधारन के लिए वाइसरॉय पैलेस का केंद्रिय गुंबद सांची में बने बौध स्टूब की बनावट पर आधारित था लाल भुरबरे पत्थर और नकाशीदार जालियों की प्रेरना मोगल वास्तु शिलपी से ली गई थी लेकिन नई इमारतों में बिटिश प्रभुत्व की जलग भी जरूरी थी इसलिए वास्तुक ये काम कैसे किया जा सकता था नई दिल्ली के निर्मान में लगभग 20 साल लगे इरादा एक ऐसा शहर बनाने का था जो शह जहानाबाद के मुकाबले बिलकुल अलग हो उसमें भीड भरे महलों और सक्री गलियों के लिए कोई जगा नहीं थी नई दिल्ली में चौड़ी सी इमारियों का स्रोत दिखाई देते थे इसलिए नई दिल्ली में बेहतर जलापूर्ती गंदगी के निकास और नालियों की पूरी व्यवस्ता तयार की गई उसे ज्यादा हरा भरा बनाया गया वहां पेड़ और बड़े बड़े पार्क बनाए गये ताकि लगातार ताजा ह दिल्ली को राजधानी के रूप में चुनने के पीछे वाहिसरोय हार्डिंग ने ये वजह बताई थी ये बदला भारत के लोगों की कलपना के अनुरूप होगा और सभी लोग भारत में ब्रिटिश शासन को बनाई रखने के अदम्य संकल्प के रूप में इसकी सराहना कर भारत में ब्रिटिश शासन केवल शासन और संस्कृती की एक परत भर नहीं है ये एक पनपती हुई नई सभ्यता है इसमें पूर्व और पश्चिम के श्रेष्ट तत्वों का मिश्रण है दिल्ली के वास्तु शिल्प में इस महान तत्य की जलक मिलनी चाहिए दो थी क्या आप इस अध्याय में ऐसे दो उधारन डूंड सकते हैं जिन से पता चलता है कि राजधानी की चवी के बारे में कोई भिन्न तरह की सोच भी मौजूद थी प्रिश्ट बहत्तर विभाजन के समय जीवन 1947 में भारत के विभाजन से नई सीमा के दोनों तरफ आबादी बड़ी तादात में विस्थापित हुई इसका नतीजा ये हुआ कि दिल्ली की आबादी बढ़ गई रोजगार बदल गए और शहर की संस्कृती बिलकुल भिन्न हो गई सुछतंतरता और विभाजन के कुछी दिनों बाद भीशन दंगे शुरू हो गए दिल्ली में हजारों लोग मारे गए और उनके घरबार लूट कर जला दिये गए दिल्ली से पाकिस्तान जाने वाले मुसल्मानों की जगा पाकिस्तान से आए सिक और हिंदू शर्णार्थियों ने ले ली शह जहनाबाद में लावारिस माकानों पर कबजे के लिए शर्णार्थियों के जुन्द खुमने लगे कई बार उन्होंने मुसल्मानों को भाग जाने और अपनी संपत्ती बेचने के लिए मजबूर भी किया दिल्ली के दो तिहाई मुसल्मान पलायन कर गए थे जिससे लगभग 44,000 मकान खाली हो गए बहुत सारे मुसल्मान पाकिस्तान जाने के इंतजार में काम चलाओ शिविरों में रहने लगे उस समय दिल्ली शर्णार्थियों का शहर बन गई थी दिल्ली के आबादी में लगबग 5 लाग की वृत्ती हो गई जबकि 1951 में यहां की आबादी 8 लाग से कुछ ही ज्यादा थी ज्यादातर लोग पंजाब से आये थे वो शिविरों, स्कूलों, फौजी बैरकों और बागबागीचों में आकर रहने लगे उन में से कुछ को खाली पड़े मकानों पर कबजे का मौका मिल गया बहुत सारे लोग शर्णार्थी बस्तियों में रहने लगे लाचपतनगर और तिलकनगर जैसी बस्तियां इसी समय बसी थी दिल्ली में आने वालों की जरूरतों को पूरा करने के लिए दुकान और स्टॉल खुल गए कई नए स्कूल और कॉलिज भी खोल दिये गए जो लोग यहां से गए थे उनकी जगा आई शर्णार्थियों की निपुनता और काम धंदे बिलकुल अलग थे पाकिस्तान जाने वाले बहुत सारे मुसल्मान कारीगर, छोटे-मोटे व्यापारी और मजदूर थे दिल्ली आये नए लोग ग्रामीन, भू स्वामी, वकील, शिक्षक, व्यापारी और छोटे दुकानदार थे विभाजन ने उनकी जिंदगी और उनके व्यावसाई बदल दिये थे फेरी वालों, पट्री वालों, बढ़ाई और लुहारों के तौर पर उन्होंने नए रोजगार अपनाए इन में से बहुत सारे नए व्यावसायों में काफी सफल भी रहे पंजाब से आई विशाल टोलियों ने दिल्ली का सामाजिक परिवेश पूरी तरह बदल दिया भोजन पहनावे और कला के हरक शित्र में, मुख्य रूप से उर्दु पर आधारित शहरी संस्क्रिती, नई रूचियों और समवेदन शीलिता के नीचे दब गई इसमें दिखाया गया है कि विभाजन के बाद हजारों लोग दिल्ली में बने शर्णार्थी शिविरों में रहने लगे थे पुराने शहर के भीतर, इस बीच पुराने शहर, यानि शाह जहानाबाद का क्या हुआ अतीत में मुगलों के जमाने की प्रसिद्ध नहरों से घरों में न केवल पीने का ताजा पानी आता था बलकि दूसरी घरेलू जरूरतों के लिए भी पानी मिल जाता था 19. सदी में जलापूर्ती और निकासी की इस बेहतरीन व्यवस्ता को नजर अंदास किया जाने लगा कुऊं और बावडियों की व्यवस्ता अस्त व्यस्त हो गई घरेलू कच्रे की निकासी करने वाली धाराएं भी शतिग्रस्त थी ये एक ऐसे समय की बात है जब शहर की आबादी लगातार बढ़ रही थी टूटी फूटी नहरें इस तेजी से बढ़ती आबादी की जरूरत को पूरा नहीं कर सकती थी 19 सदी के आखिर में शाह जहानी नालियों को बंद कर दिया गया और खुली नालियों की नई व्यवस्ता विकसित की गई जल्दी ही ये प्रणाली भी बोज से चर्मराने लगी बहुत सारे अमीर लोगों को सड़क किनारे बहती नालियों और उफनते खुले नालों की बद्बू परिशान करती थी दिल्ली म्यूनिसिपल कमेटी एक अच्छी निकासी व्यवस्ता पर पैसा खर्च करने को तयार नहीं थी तथा पी उसी समय नई दिल्ली के इलागे में निकासी व्यवस्ता पर लाखों रुपई खर्च किये गए इस प्रिश्ट पर है चित्र बाराए इसमें है दिल्ली में निजामुदीन ओलिया की दरगाह के पास बनी एक प्रसिद बावडी प्रिश्ट संक्या तिहत्तर हवेलियों का पतन सतर्मी और अठार्मी शताब्दियों में मुगल कुलीन वर्ग भव्य हवेलियों में रहता था 19. सदी के मद्धे का नक्षा देखने पर ऐसी कम से कम सो हवेलियां दिखाई देती हैं ये चार दिवारी से घिरे दालान और जर्नों वाली भव्य इमारतें थी चितर तेरा इसमें है 19. सदी के आखिर में दिल्ली का चांदनी चौक एक हवेली में बहुत सारे परिवार रहते थे खूबसूरत भाटक से भीतर जाने पर हवेली के अंदर आप एक खुले आहाते में पहुंच जाते थे इसके चारों तरफ महमानों और कारोबारियों के लिए सार्वजनिक कमरे बने होते थे जिनका सिर्फ पुरुश ही इस्तिमाल करते थे भीतरी दालान और कमरे परिवार की औरतों के लिए होते थे हवेली के कमरों का कई कामों के लिए इस्तिमाल होता था उनमें फरनीचर बहुत कम होता था यहां तक कि 19-वी शिताबदी के मध्य तक भी कमरल अदीन खान की हवेली में कई अमारतें थी उन में गाड़ी वानों, तंबू लगाने वालों, यानि देरवाल, मशालशी, खातेदारों, कलरकों, घरेलू नौकरों के रहने का इंतजाम था बहुत सारे मुगल अमीर, ब्रिडिश शासन के समय इन विशालकाए इमारतों को संभालने के हालत में नहीं थे फलसुरूब हवेलियां बटने लगी, उनके हिस्सों को बेचा जाने लगा हवेलियों के जो हिस्से सड़क पर खुलते थे, वहाँ दुकाने या गोदाम बन गए कुछ हवेलियां नए उभरते व्यावसाई वर्ग के नियंतर्ण में चली गए बहुत सारी उपयोग में ना होने के कारण बेकार हो गई अमीर का अर्थ है कुलीन वर्ग का व्यक्ति, और पनिवेशिक बंगले इन हवेलियों से बिलकुल अलग थे, ये बंगले एकल परिवारों के लिए बनाई गए थे, इसलिए उनमें एक मंजिल की ढलमा च्छत वाली इमारत होती थी, ये बंगले आम तोर पर एक या दू ए अलग बनाई जाते थे, घर की देखभाल के लिए दर्जनों नौकर होते थे, परिवार की ओरतें अक्सर दर्जियों या अन्यकारी गरों पर नजर रखने के लिए बरामदे में बैठती थी, इस प्रिष्ट पर है चित्र चौदा, इसमें है नई दिल्ली का एक आपनिवे अपने सहपाठियों के साथ अपनी राय पर चर्चा करें और बताएं कि आपने ये चुनाव क्यों किया। 2018 में लहौर गेट सुधार योजना के नाम से एक विस्तार योजना तयार की। इसके पीछे सोच ये थी कि यहां के निवासियों को पुराने शहर से अलग एक नए तरह के चौरहा बाजार की तरफ ढगेला जाए। इस चौरहे पर चानों तरफ दुकानों की कलपना की गई इसमें सड़कों के लिए जाल वाली संदचना तैकी गई। सभी सड़कों की चोड़ाई, आकार और स्वरूप एक जैसा होना था। महलों के निर्मान के लिए जमीन को एक जैसे टुकडों में बांट दिया गया था। इस नए स्थान को कलाक गंच का नाम दिया गया। ये एक सड़क। दिल्ली सुधार ट्रस्ट का गठन 1936 में किया गया। इस योजना के तहट संपन्न लोगों के लिए दर्यागंज दक्षिन जैसे इलाके बनाए गए। यहां पार्कों के इर्दगिद रिहाईशी मकान बने। मकानों के भीतर निजता की नई सोच के हिसाब से जगा बंटी हुई थी। अब बहुत सारे परिवार या समूह साजा जगा पर नहीं रहते थे बलकि मकान के भीतर एक ही परिवार के विभिन सदस्यों के लिए अलग-अलग जगा होने लगी। प्रिष्ट संख्या 86 अन्यत्र इस प्रिष्ट पर चित्र 16 में दिखाया गया इन दोनों इमारतों में भारी समानता है लेकिन ये दोनों इमारतें बिलकुल अलग-अलग महाद्वीपों की हैं इस बात से क्या पता चलता है दक्षिन अफरीका में हरबर्ट बेकर 1890 की दशक की शुरुआत में हरबर्ट बेकर नाम का एक युवा अंग्रेज वास्तुकार काम की तलाश में दक्षिन अफरीका पहुँचा यहीं बेकर की मुलाखात केप टाउन के गवर्नर सेसिल रोड से हुई जिसने बेकर के भीतर बिटिश सामराज्य के प्रती प्यार और प्राचीन रोमन वा युनानी वास्तुशिल्प के प्रती प्रश्चंसा का बाव पैदा कर दिया इसी प्रिश्च पर चित्र 17 में दिखाई गई है दक्षिन अफरीका स्थित प्रिटोरिया शहर की यूनियन बिल्डिंग जिसकी रूप रेखा बेकर ने तयार की थी इसमें प्राचीन प्रतिश्चित वास्तुशिल्प के तत्वों का इस्तिमाल किया गया था जिनका बेकर ने नई दिल्ली स्थित सचीवाले भवन की योजना में भी इस्तिमाल किया यूनियन बिल्डिंग भी नई दिल्ली स्थित सचीवाले भवन जो की चित्र सोले में दिखाया गया है उसी की तरह एक पहाडी पर स्थित थी क्या आपने ध्यान दिया कि सत्ता में बैठे लोग नीचे से उपर की और देखने की बजाए उपर से नीचे की तरफ देखना पसंद करते हैं यूनियन बिल्डिंग और सचीवाले भवन दोनों को शाही दफ्तरों के लिए बनाया गया था आईए कलपना करें इस अध्याय में दिये गए ब्योरों के आधार पर उस जीवन के किसी एक दिन के अपने अनुभव लिखें प्रिष्ट संख्या सतहत्तर अभ्यास फिर से याद करें एक सही या घलत बताएं क पश्चमी विश्व में आधुनिक शहर और द्योगी की करण के साथ विकसित हुए क सूरत और मचली पत्टनम का उननिस्वी शताबदी में विकास हुआ ग बीस्वी शताबदी में भारत की ज्यादातर आबादी शेहरों में रहती थी ग अठारे सो सतावन के बाद जामा मस्जिद में पांच साल तक नमाज नहीं हुई न नई दिल्ली के मुकाबले पुरानी दिल्ली की साफ सफाई पर ज्यादा पैसा खर्च किया गया दो रिक्तस्थान भरें क सफलता पूर्वक गुंबत का इस्तिमाल करने वाली पहली इमारत रिक्तस्थान थी क नई दिल्ली और शह जहानाबाद की रूप रेखा तै करने वाले दो वास्तुकार रिक्तस्थान और रिक्तस्थान थे ग, अंग्रेज भीड भरे स्थानों को रिक्तस्थान मानते थे ग, रिक्तस्थान के नाम से 1888 में एक विस्तार योजना तयार की गई तीन, नई दिल्ली और शह जहानाबाद की नगर योजना में तीन फर्क ढूने चार, मद्रास जैसे शहरों के गोरे इलाकों में कौन लोग रहते थे आईए विचार करें पांच, शहरी करण का क्या मतलब है छे, अंग्रेजों ने दिल्ली में ही विशाल दर्बार क्यों लगाया जबकि दिल्ली राजधानी नहीं थी साथ, पुराना दिल्ली शहर ब्रिटिश शासन के तहट किस तरह बदलता गया आठ, विभाजन से दिल्ली के जीवन पर क्या असर पड़ा आईए करके देखें नौ, अपने शहर या आसपास के किसी शहर के इतिहास का पता लगाएं देखें कि वो कब और कैसे पहला तथा समय के साथ उसमें क्या बदलाव आए हैं आप बाजारों, इमारतों, सांस्कृतिक संस्थानों और बस्तियों का इतिहास दे सकते हैं दस, अपने शहर, कस्बे या गाउं के कम से कम दस व्यवसायों की सूची बनाएं पता लगाएं कि ये व्यवसाय कब से चले आ रहे हैं इस सूची से इस इलाके में आए बदलावों के बारे में क्या पता चलता है इसी के साथ ये पार्ट